हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel cine box office में। दोस्तों, SHAHID KAPOOR के आने वाले प्रोजेक्ट्स पे हम डिस्कशन करने वाले हैं। क्या हो सकता है SHAHID KAPOOR का expected shooting schedule that we are going to discuss in this video. मैंने कहा था आपको कि डिटेल में मैं आपको बताने वाला हूं अबाउट SHAHID KAPOOR, एंड फिर से एक और वीडियो आएगा, लेकिन वो एक्सपेक्टेशंस रिलेटेड होगा यहाँ पे SHAHID KAPOOR के अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं। यहाँ पे के-, केवल मैं प्रोजेक्ट्स के नाम लेने वाला हूँ जिससे फिलहाल SHAHID KAPOOR का नाम जुड़ा हुआ है, जो कि मोस्टली SHAHID KAPOOR कर सकता है। Right now SHAHID KAPOOR, uh, after, uh, the success of Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya काफ़ी खुश दिखाई दे रहे हैं, यहाँ पे काफ़ी इंटरव्यूज़ दे रहे हैं एंड, uh, I am happy कि चलो उनकी फिल्म चली BOX OFFICE पे। वर्ल्ड वाइड फिल्म का जो बिजनेस है काफ़ी ज़बरदस्त हुआ है and film is going towards 150 crore rupees at the world wide box office. अब अगर मैं बात करूं दोस्तों अबाउट शाहिद की नेक्स्ट क्या होने वाली है, SHAHID KAPOOR का नेक्स्ट होने वाला है देवा। अब देवा का पोटेंशियल डिपेंड करता है कि ये फिल्म ओरिजिनल है कि रीमेक है। अगर रीमेक रहेगी so I won't have much expectation, लेकिन अगर ओरिजिनल है तो देवा से मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि 100 करोड़ का नेट ये फिल्म कर सकती है, ठीक है। एंड, uh, देवा के बाद SHAHID KAPOOR यहाँ पे एक माइथोलॉजिकल फिल्म कर सकता है जो कि प्रोबेबली 2024 के सेकेंड हाफ से स्टार्ट हो सकती है। And the project is gonna be, uh, Ashwatthama. It will be historical project and it will be based on Ashwatthama, जिसको सचिन रवि कन्नड़ा डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाले हैं। The film will be made in 5 languages, Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, 5 भाषाओं में फिल्म को बनाने की प्लानिंग चल रही है। लेकिन प्रोडक्शन हाउस बस थोड़ा बेकार सा है, क्योंकि यार ये प्रोडक्शन हाउस ने साला 30 करोड़ के ऊपर पिक्चर ही नहीं दिया है पोस्ट पैंडमिक, बस वही एक प्रॉब्लम है। बाकी डायरेक्टर धमाकेदार है एंड पैन इंडिया फिल्म हो सकती है, लेकिन उसको वैसा पेश भी करना पड़ेगा पैन इंडिया। अभी बड़े मियाँ छोटे मियाँ का कुछ समझ नहीं आ रहा, पृथ्वीराज को ले लिया इन लोगों ने एंड घंटा कोई हाई पाइप फिल्म की समझ नहीं आ रही है। यहाँ पे, अ, सेकेंड फिल्म होने वाली है Ashwatthama, will, uh, that will be an historical film and will be made on big scale, ठीक है। अब बात करते हैं about third project of SHAHID KAPOOR। तो देखो, इसके बाद SHAHID KAPOOR will start Farzi 2। Farzi web series आपको पता है पार्ट 1 कहाँ पे एंड हुआ था। SHAHID KAPOOR के जो नाना रहते हैं उनको यहाँ पे के के मेनन खत्म कर देता है, यहाँ पे मरवा देता है। उसके बाद Shahid will take revenge to, uh, K K Menon. K K Menon I think यही नाम है उस बंदे का। एंड, uh, फर्जी 2 का अभी, uh, जो है, uh, shooting I think after this, uh, historical film Ashwatthama, यहाँ पे, uh, SHAHID KAPOOR will start to probably 2025 के फरवरी मार्च से हम उम्मीद कर सकते हैं कि फर्जी आएगा। एंड फर्जी थोड़ा टाइम लेगा मैन। एंड उसके बाद SHAHID KAPOOR जो है यहाँ पे शूट कर सकता है, अ, for Sooraj Barjatya film. अगर सब कुछ ठीक रहता है, अगर शाहिद हामी भर देता है तो उसके बाद SHAHID KAPOOR शायद वो फिल्म का शूटिंग स्टार्ट कर सकता है। एंड, uh, यहाँ पे 2025 एंड यहाँ पे ये हो गया। उसके बाद SHAHID KAPOOR यहाँ पे स्टार्ट कर सकता है शूटिंग ऑफ छत्रपति शिवाजी महाराज, क्योंकि बड़ी फिल्म है, थोड़ा टाइम लेगी। एंड आई थिंक ये फिल्म 2026 से स्टार्ट हो सकती है। 2026 एंड 2027 में ही आई थिंक प्रोबेबली ये फिल्म रिलीज होगी। एंड अगर फिल्म अच्छी बनती है तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म होने वाली है SHAHID KAPOOR के लिए, क्योंकि ये प्रोजेक्ट कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जब गदर जैसी झंडू फिल्म जिसकी स्टोरी थर्ड क्लास पचकानी थी, केवल सेंटिमेंट के दम से 4 करोड़ फुटफॉल्स ली गई। अगर शिवाजी महाराज का बायोपिक अच्छा बना, बेहतरीन बना, गुड बना, तो पाँच, साढ़े पाँच, छः करोड़ फुटफॉल्स तक लेने की क्षमता रखता है केवल हिंदी भाषा से। इतना बड़ा प्रोजेक्ट ये शिवाजी महाराज का बायोपिक बन सकता है अगर यहाँ पे अच्छे से मेहनत की जाती है प्रोजेक्ट के लिए। ये प्रोजेक्ट का मैं सबसे ज़्यादा वेट कर रहा हूँ एंड मैं चाह रहा हूँ, हालांकि मैं शाहिद रिलेटेड वीडियोस अब 3-4 वीडियोस बनाने के बाद नहीं बनाऊंगा ड्यू टू सम रीजंस, आप जानते हो। एंड, uh, क्योंकि मैं चैनल वैसे भी छोड़ने वाला हूँ, तो यहाँ पे, uh, ये प्रोजेक्ट काफ़ी क्रूशियल होने वाला है SHAHID KAPOOR के लिए, शिवाजी महाराज का बायोपिक। एंड इससे शाहिद को बना रहना है, इसको शाहिद को छोड़ना नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद SHAHID KAPOOR का बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया का सीक्वल आएगा। डायरेक्टर खुद ही श्योर नहीं है कि उसको सीक्वल बनाना है कि नहीं। टू बी कंटिन्यूड कई फिल्मों के साथ लिख दिया जाता है कि यार कहानी खत्म नहीं हुई, अभी भी जारी है, बने रहिए। टू बी कंटिन्यूड मतलब बने रहिए, आप समझ रहे हो। टू बी कंटिन्यूड मतलब बने रहिए, कुछ भी हो सकता है, कहानी आगे भी जा सकती, सस्पेंस है वो। इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि फिल्म बन ही जाएगी सीक्वल, लेकिन बनती भी है तो आई थिंक आपको वेट करना पड़ेगा 2026 एंड तक। तो SHAHID KAPOOR का मैंने आपको बता दिया, पूरा पैक्ड है शेड्यूल। एंड, uh, अगर तेरी बातों में उलझा जिया बनती है तो वो बाद में ही बनेगी। एंड उसके अलावा अनीस बज़मी भी SHAHID KAPOOR के साथ अभी भी बातचीत किए हुए हैं अंतिम आस लेकर के, लेकिन शाहिद ने एक बार रिजेक्ट कर दिया। आई डोंट थिंक कि वो मानेगा, लेकिन मान जाता है तो बहुत अच्छी बात होगी ये। बाकी अपकमिंग लाइनअप्स की बात करें, and of course there is one more offer SHAHID KAPOOR has, लेकिन शाहिद उसको करेगा कि नहीं ये हम कह नहीं सकते, सब कुछ शाहिद के माइंड पे है। एंड ये है एक एक्शन एंटरटेनर जो कि यहाँ पे उसको भंसाली ने ऑफर किया हुआ, उसको प्रोड्यूस करने वाला है, not going to direct this film, ठीक है। तो ये SHAHID KAPOOR के अपकमिंग लाइनअप्स हैं। देवा, अश्वत्थामा, फर्जी सीजन टू, यहाँ पे सब कुछ ठीक रहा तो बड़जात्या की प्रेम की शादी होने वाली है। एंड उसके बाद शिवाजी महाराज का बायोपिक एंड एक अनीस बज़मी की फिल्म का ऑफर है, एक यहाँ पे एक ऑफर है उसके पास का कौन सी फिल्म का I forgot, I mentioned अभी थोड़ी देर पहले। देखो भंसाली की एक प्रोडक्शन हाउस की अनीस बज़मी ने एक ऑफर दिया है एंड ऑफ कोर्स तेरी बातों में उलझा जिया, अगर डायरेक्टर चाहता है कहानी को आगे बढ़ाना तो वो बना बढ़ा सकता है। So this is going to be upcoming lineup of Shahid Kapoor. So right now would want to leave guys, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में।